आज हम आप लोगों के साथ जो है विंटर स्कीन केर रूटीन सेर करने वाली हूं आप लोग काफी दुने से रिक्वेस्ट कर रहे थे ना तो बेसक आज में आप लोगों को बताऊंगी कि अगर आपकी ड्राइ स्कीन है तो आपको क्या यूज करना चाहिए तो आपको हाड्रेडिंग और मोस्टराइजिंग यूज करना चाहिए तो दोस्तो आज हम आप लोगों को जो है नार्मल ड्राइ स्कीन के बारे में बताऊंगी तो चलो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम अपने फेस पे यूज करेंगे कोकोनेट ओयल तो सबसे पहले हमें क्लेंजिंग के लिए ओयल यूज करना चाहिए जो कि हमारी स्कीन बहुत ज़्यादा ड्राइ हो जाती है अगर हम मेकप क्लेंजर यूज करते हैं तो बहुत ज़्यादा ड्राइ कर देता है स्कीन को इसलिए मैं यूज कर रही हूँ कोकोनेट ओयल तो इसे हम अच्छे से अपने फेस पे मसाज करेंगे ताकि जितनी भी डार्ट है या मेकप है वो सब निकल जाए जिनकी ओली स्कीन है और एलो बेरा जेल यूज कर सकते हैं इसके बाद आप टीसू पेपर से आप अपने ओयल को छुडा सकते हैं इससे छुडाने से मेकप सारे निकल जाते हैं आसानी से लेकिन मैं जो है फेस वास करती हूँ अगर आप चाहे तो फेस वास कर सकते हैं अगर आपको जो ओयल अच्छा नहीं लगता तो इसके लिए फेस वास कर सकते हैं अब हम दो मिनट के लिए यूज कर रही हूँ गुलाब जल्ब यह मुझे बहुत ही पसंदें आप चाहे तो काटन पैट से भी यूज कर सकते हैं आप जो है इस प्रे की तरह भी यूज कर सकते हैं लेकिन मुझे ऐसे ही लगाने में अच्छा लगता है तो मैं ऐसे ही यूज करती हूँ तो इसके बाद बारी आते हैं मोस्टराइजर की तो मैं यहां पर 24 के गोल्ड ओयल यूज कर रही हूं जो की परपल का है यह मुझे बहुत ही अच्छा लगता है और मैं हमेशा जो है इसे यूज करती हूं ऐसा नहीं है कि आप यही जो है गोल्ड ओयल यूज कीजिए आपके पास सीरम होगा फेसियल ओयल होगा जो भी आपके पास होगा आप उसे यूज कर सकते हो तो अगर आपकी स्कीन फट गई है तो वेश्ठे पिट्रोलियम जली तो इसे पूरे फेस पे लगा सकते हैं और सोच सकते हैं मैं लिप पे भी लगा रही हूँ बहुत ही जरूरी है कि आपकी लिप फटे ना और अगले दिन आपकी लिप स्टिक इवन लगे तो आप इस तरह लगा सकते हैं तो हमारी स्कीन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है तो आईब्रो पे आईलेसेस पे यापि मुझे थोड़ा ग्लो चाहिए होता है साइन चाहिए होती है सभी को चाहिए यह मारे फेस का हाई पाठ है तो इसे लगा के सो जाना है नाइट टाइम का और डे टाइम का फेशियल ओयल यूज़ कर सकते हैं ठीक है तो मेरे प्यारे दोस्तों मैं आप लोगों को जो है पेट्रोलियम जली यानि वासलीन जो है रातरी के समय के लिए बता रही हूँ और दिन के समय के लिए जो है फेसियल ओयल यूज कर सकते हैं ठीक है प्यारे दोस्तों आप लोगों को मेरा ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब और सेयर जरूर करना तो चलो चलते हैं और आप लोगों के लिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहेंगे जिसका आप लोग फायदा भी उठा पाएं और अब हम आप लोगों से मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ आप इंतजार करना फिर जल्दी ही मुलाकात फिर करेंगे ठीक है?